CTET दिसंबर 2021 परीक्षा देने वाले तमाम अभ्यर्थियों के लिए CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑनलाइन form fill up करने के लिंक जो है एक्टिवेट कर दिया गया है। तो आप सभी अभ्यर्थी जो है अपना form fill up कर सकते हैं। इस वीडियो में पूरी अपडेट बताई जाएगी किस तरह से आपको ऑनलाइन आवेदन करना है ताकि आपको किसी भी प्रकार की त्रुटि ना हो और आप अच्छे से अपनी फॉर्म को फिलअप कर ले। इसलिए STEP BY STEP इस वीडियो में पूरी अपडेट बताई जा रही है, तो आप पूरे वीडियो को अंत तक देखें। तो दोस्तों देख सकते हैं अप्लाई फॉर CTET दिसंबर 2021, इस पर क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज जो है ओपन होगा, जिसमें आपको सबसे पहले जो है अपना रजिस्ट्रेशन कराना है। तो न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पर देख सकते हैं है, इस पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले क्लिक करेंगे। जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर जो है आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी और आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेप्स दिए गए हैं कि आपका सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कराना होगा, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म आपसे मतलब भरी जाएगी और उसके बाद इमेज अपलोड करना है और पेमेंट करना है। उसके बाद आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर फ़ी के बारे में बता दिया गया है कि कितना फ़ी पेमेंट करना है, वो भी यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। उसके बाद चेक बॉक्स को आप टिक करेंगे। चेक बॉक्स को टिक करने के बाद जो है आप क्लिक here to proceed पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो फॉर्म जो है ओपन हो जाएगा न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए। तो दोस्तों इसमें आपको जो है कैंडिडेट नेम यानी कि अपना नाम आप इसमें लिखेंगे, father's name, mother's name, date of birth इसमें आप मेंशन करेंगे। उसके बाद जेंडर इसमें लिखेंगे, उसके बाद आइडेंटिटी टाइप आप लिखेंगे। आप देख सकते हैं जेंडर हम यहाँ पर फीमेल सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद आपको कोई भी एक आईडी प्रूफ आपको इसमें सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि वोटर आईडी है, पासपोर्ट है, बैंक पासबुक है और यहाँ पर any other valid document identity proof with आपको फोटोग्राफ के साथ जो भी है आप उसको लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड नंबर अपना इसमें इंटर कर देंगे। उसके बाद एड्रेस, उसके बाद लोकेलिटी अपना डालेंगे। उसके बाद सिटी का नाम आप इसमें मेंशन करेंगे। उसके बाद कंट्री सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद स्टेट, तो जिस स्टेट से हैं आप उसको सिलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट, तो आप डिस्ट्रिक्ट को जो है सेलेक्ट आप कर लेंगे। उसके बाद पिन कोड अपना जो है यहाँ पर मेंशन करेंगे। उसके बाद ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देने के बाद आपको जो है अगर परमानेंट एड्रेस सेम है तो ठीक है, अन्यथा आपको जो है आपका दूसरा एड्रेस जो है इसमें कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस जो है आपको भरना पड़ेगा। उसके बाद पासवर्ड जो है आप इसमें सेट करेंगे तो एक आप कैपिटल फिल करेंगे, उसके बाद स्मॉल आप नाम लिखेंगे और उसमें कैप्चा आप एक डालेंगे और नंबर भी आप डालेंगे, तब जाकर ये पासवर्ड सही तरीके से सेट हो पाएगा। उसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछा जा रहा है, तो सिक्योरिटी क्वेश्चन में आप कुछ भी इसमें आप भर सकते हैं, जैसे what is the name of your first school, तो आपके फर्स्ट स्कूल का नाम क्या था आप वो भर सकते हैं, या what is your neighbour's pet name आप भर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर स्कूल नेम भर दूंगा और उसका आंसर जो है इसमें डालेंगे। तो सिक्योरिटी पिन है उसको आप इसमें डालेंगे और सबमिट बटन पर क्या करेंगे, क्लिक कर लीजिए। सकते हैं कि मैंने पूरी डिटेल जो है फिलअप कर लिया है। उसके बाद सबमिट बटन पर आप क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर जो है कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वेरीफाई करने के लिए कहा जा रहा है, जैसे आप अपना नाम जो आप मेंशन किए हैं उसे आप चेक कर लेंगे कि सही तरीके से भरा गया है या नहीं। अगर आप भरे हैं तो ठीक है, अन्यथा आप जो है एडिट जो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसको आप क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन एडिट कर सकते हैं। Name, mother's name, date of birth, gender, address और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सभी जो इसमें बात मेंशन किया गया है रजिस्ट्रेशन में, अगर सही है तो ठीक है, अन्यथा आप जो है एडिट आप कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म में। तो आपको जो है क्या करना है, सभी पर टिक कर देना है अगर आप सही इंफॉर्मेशन डाले हैं तो। अगर कोई भी गलती है तो आप जो है सुधार कर लेंगे, अन्यथा आपकी जो फॉर्म है वो गलत हो जाएगी। उसके बाद I agree button पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे और उसके बाद सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे आप क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एस या नो पूछा जाएगा, तो आपको क्या करना है, सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा जिसको आप इसमें सबमिट करना है, और ईमेल आईडी पर भी ओटीपी भेजा जाएगा, दोनों को इसमें डालकर वेरीफाई कर लेना है। तो उसके बाद सबमिट बटन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर आप सेव करके अपने पास रख लेंगे। उसके बाद देख सकते हैं कि एप्लीकेशन स्टेटस जो है कंप्लीट हो चुका है और अप्लाई फॉर्म यहाँ पे आपको कंप्लीट करना है नेक्स्ट में। तो चलिए दोस्तों, देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे एप्लीकेशन नंबर जो है मिल चुका है। देख सकते हैं आप क्या करेंगे, इसे आप नोट डाउन करके रख लेंगे। उसके बाद कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके आप जो है अपना form fill up करेंगे।
तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी जो लोग अपने चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को SUBSCRIBE करिए। CTET से जुड़ी हुई हर एक अपडेट, तैयारी कैसे करना है, इस सब के बारे में पूरी अपडेट अपने चैनल पे आप लोगों को बताई जा रही है, बताई जाती है। पिछले साल भी बच्चों को जो है पूरी गाइडलाइन दी गई थी, इस साल भी जो है आप लोगों को पूरी अपडेट दी जा रही है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फॉर्म जो है खुल चुका है और उसके बाद आपको जो है यहाँ पर नेशनलिटी भरना है, तो यहाँ पर आप इंडियन आप सबमिट करेंगे। कैटेगरी आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पर मैं ओबीसी एनसीएल कर देता हूँ। उसके बाद क्या आप फिजिकली हैंडीकैप है, अगर है तो आप इस करेंगे, अन्यथा आप इसे नो कर देंगे। यहाँ पे आपको लैंग्वेज फर्स्ट सेलेक्ट करना है, आप इस पर क्लिक करेंगे और इसमें आपको हिंदी ही फर्स्ट लैंग्वेज में सेलेक्ट करना है और सेकंड लैंग्वेज में आपको जो है वो लैंग्वेज सेलेक्ट करना है जिसे आप जिस परीक्षा में देने में आप जो है कंफर्टेबल है। जैसे इंग्लिश आप सेलेक्ट कर सकते हैं, असमी, बंगाली, गुजराती, ये सब जो है आप मिजो, नेपाली वगैरह आप सिलेक्ट कर लेंगे। लेकिन मैं यहाँ पर अंग्रेजी भाषा सिलेक्ट करने वाला हूँ, तो आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर है एम्प्लॉय स्टेटस, not employed, अगर आप कहीं पे नौकरी नहीं कर रहे हैं तो फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आप एम्प्लॉयड एज ए टीचर, अगर कहीं पे टीचर के रूप में पढ़ा रहे हैं तो आप दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। और एम्प्लॉयड अदर देन टीचर, तो टीचर के अलावा कुछ और जॉब कर रहे हैं तो नीचे वाला आप सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ जो है फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करने वाला हूँ, नॉट एम्प्लॉयड। अप्लाइंग फॉर, तो यहाँ पर ही मेन माजरा है जिसको आपको सेलेक्ट करना है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं पेपर वन कक्षा एक से पाँच के लिए, paper two six to eight के लिए और बोथ, जो लोग बोथ पेपर भरना चाहते हैं तो उसको one to five six to eight पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर बोथ पे कर देता हूँ क्लिक। सेलेक्ट करना है minimum educational qualification for class one to five, तो वन टू फाइव के लिए जो आप ट्रेनिंग किए हुए हैं उसको आपको सिलेक्ट करना हुआ है करना है। अगर आप एक सेलेक्ट करते हैं जो कि सीनियर सेकेंडरी प्लस डिप्लोमा के लिए है, यानी कि डीएलएड वालों के लिए है, तो एक आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। वहीं पे मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है सिक्स टू एट के लिए आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर दो सिलेक्ट करना है क्योंकि यहाँ पर बीएड वाले अभ्यर्थी जो लोग हैं उन लोगों के लिए है, तो यहाँ पर दो वाला ऑप्शन जो है सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद subject offered for paper two, तो पेपर टू में आप कौन सा पेपर देना चाहते हैं, मैथ साइंस के अभ्यर्थी है तो इसको टिक करेंगे, अगर सोशल साइंस के अभ्यर्थी है तो आप सोशल साइंस वाले ऑप्शन को टिक करेंगे। तो मैं यहाँ पर सोशल साइंस को टिक करने जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर है कि आप डिप्लोमा किए हुए हैं या आप डिग्री इन एजुकेशन है, तो मैं यहाँ पर डिप्लोमा सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने डिप्लोमा किया है जिसका मैंने form fill up कर रहा हूँ। पेपर मीडियम, तो किस भाषा में आप क्वेश्चन सोल्व करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर टिक करना है, हिंदी और आपको इंग्लिश। तो आप क्या प्रेफर करते हैं उसके हिसाब से आप टिक करेंगे। मैं यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर देता हूँ। और एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पर दिए गए हैं जिससे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करना है तो मैं बिहार सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना चाहता है, जिस डिस्ट्रिक्ट में आप एग्ज़ाम देने वाले हैं उसके लिए आपको जो है देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ मुजफ्फरपुर, सेकंड में है बिहार, यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। नेक्स्ट वाले में भी आप अपने हिसाब से जो आपका होम डिस्ट्रिक्ट के बाद आपका जो नियरेस्ट डिस्ट्रिक्ट है उसको आप सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर दरभंगा सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं पटना सेलेक्ट कर देता हूँ। तो चार सेंटर हो गए। उसके बाद पासिंग स्टेटस, तो आप देख सकते हैं कि आप अपीयरिंग हैं या पास्ड हैं, इसको आपको सबमिट करना है। तो अगर आप अपीयरिंग स्टूडेंट हैं तो अपीयरिंग पर क्लिक करके आप जो है form fill up कर सकते हैं। अगर आप पास हैं तो आप पास पर क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर अपीयरिंग फिलअप कर देता हूँ। और यहाँ पर है कोर्स और स्ट्रीम नेम, तो आप यहाँ पर आप टिक कर लेंगे। उसके बाद बोर्ड और यूनिवर्सिटी का आपको नाम लिखना है और उसका इंस्टीट्यूशन का पिन कोड आपको सबमिट यहाँ पर करना है, देख सकते हैं। इसके बाद कैप्चा कोड आप इसमें इंटर करेंगे और इसके बाद सबमिट बटन पर क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। करने के बाद आप सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा और उसके बाद आपसे फ़ोटो और सिग्नेचर आपसे मांगी जाएगी। तो फ़ोटो और सिग्नेचर इसके बाद क्या करना है, अपलोड कर देना है। अब इसमें भी फिर से आपसे वही वेरिफिकेशन करा रहा है कि क्या आपका नाम जो आप फिलअप किए वो सही है, फादर्स नेम आप डालें सही है, mother's name, date of birth, gender, category और आप पीडब्ल्यूडी यानी कि पर्सन जो डिसेबल है वो वाला सेक्शन, एग्जामिनेशन सिटीज़ और एग्जामिनेशन डिटेल जो भी आप भरे हुए हैं वो आप सही तरीके से भरे हुए हैं या नहीं उसे आप चेक कर लेंगे। अगर सही है तो ठीक है, आप एग्री बटन पर क्लिक करके आप प्रोसीड करेंगे, अन्यथा एडिट फॉर्म पर क्लिक करके आप एडिट करेंगे। अब यहाँ पर फाइनल सबमिट कर देंगे अगर सही तरीके से आपने form fill up कर लिया है। इसके बाद आगे प्रोसीड हो जाना है।
तो यहाँ पर जो है अपना फ़ोटोग्राफ यानी कि फ़ोटो अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक करके जो मैंने अपलोड कर लिया है, और फाइल का साइज होना चाहिए यानी कि फ़ोटो का साइज होना चाहिए 10 से 200 केबी के बीच में होना चाहिए, और सिग्नेचर का जो साइज है वो 4 केबी से लेकर 30 केबी के बीच में होना चाहिए, जो कि आपको यहाँ से चूज कर लेना है। तो जो मैंने सेलेक्ट कर लिया है, इसके बाद जो कोड है इसको इसमें फिल कर देना है और उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है।
सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। देख सकते हैं जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। इसके बाद आपसे पेमेंट मांगा जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पेमेंट आपको करना है। अगर किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है तो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में एडिट कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट जो है सही तरीके से आप अपलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पे करने वाला हूँ एग्जाम फ़ी। जैसे ही आप इस पर एग्जाम फ़ी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आगे एक्टिवेट होगा और आपके लिए दो मोड है पेमेंट करने का। एक है ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं और रियल टाइम ई चालान के भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ऑनलाइन माध्यम सिलेक्ट कर रहा हूँ और प्रोसीड फॉर पेमेंट। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे डिटेल मांगी जाएगी। देख सकते हैं कि यहाँ पर मांगा जा रहा है। देख सकते हैं एनी डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड नेट बैंकिंग आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करना है और प्रोसीड करना है। जैसे ही प्रोसीड आप करेंगे तो यहाँ पर डेबिट कार्ड के माध्यम से, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से, नेट बैंकिंग, एटीएम के माध्यम से जो है आप अपना फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। करना क्या है आपको, एटीएम का जो कार्ड नंबर है उसको इसमें फिल करना है, इसके बाद एक्सपायरी डेट भरना है, सीवीवी डालना है और कार्ड जिनके नाम पर है उसको आपको डालना है और उसके बाद मेक पेमेंट पर आप क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद आपका पेमेंट हो जाएगा। प्रिंट आउट आप जो है अपना ले लेंगे। उसके बाद आप सभी तमाम अभ्यर्थी का फॉर्म सबमिट हो जाएगा। ये है फुल। तो दोस्तों आपकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। तो यहाँ पर जो है अपना फ़ोटोग्राफ यानी कि फ़ोटो अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक करके जो मैंने अपलोड कर लिया है और फाइल का साइज होना चाहिए यानी कि फ़ोटो का साइज होना चाहिए 10 से 200 केबी के बीच में होना चाहिए और सिग्नेचर का जो साइज़ है वो 4 केबी से लेकर 30 केबी के बीच में होना चाहिए, जो कि आपको यहाँ से चूज कर लेना है। तो जो मैंने सेलेक्ट कर लिया है, इसके बाद जो कोड है इसको इसमें फिल कर देना है और उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। देख सकते हैं जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। इसके बाद आपसे पेमेंट मांगा जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पेमेंट आपको करना है। अगर किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है तो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में एडिट कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट जो है सही तरीके से आप अपलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पे करने वाला हूँ एग्जाम फ़ी। जैसे ही आप इस पर एग्जाम फ़ी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आगे एक्टिवेट होगा और आपके लिए दो मोड है पेमेंट करने का। एक है ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं और रियल टाइम ई चालान के भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ऑनलाइन माध्यम सिलेक्ट कर रहा हूँ और प्रोसीड फॉर पेमेंट। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे डिटेल मांगी जाएगी। देख सकते हैं कि यहाँ पर मांगा जा रहा है, देख सकते हैं एनी डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड नेट बैंकिंग आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करना है और प्रोसीड करना है। जैसे ही प्रोसीड आप करेंगे तो यहाँ पर डेबिट कार्ड के माध्यम से, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से, नेट बैंकिंग, एटीएम के माध्यम से जो है आप अपना फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। करना क्या है आपको, एटीएम का जो कार्ड नंबर है उसको इसमें फिल करना है, इसके बाद एक्सपायरी डेट भरना है, सीवीवी डालना है और कार्ड जिनके नाम पर है उसको आपको डालना है और उसके बाद मेक पेमेंट पर आप क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद आपका पेमेंट हो जाएगा। प्रिंट आउट आप जो है अपना ले लेंगे। उसके बाद आप सभी तमाम अभ्यर्थी का फॉर्म सबमिट हो जाएगा। ये है फुल। तो दोस्तों आपकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।